बागलपूर सुल्तानगर्श थानाशेत्र के जिचो पोखर के समीब प्रॉपर्टी डीलर दुरुप कुमार बिंद की देजरात रौड से पीट-पीट कर हत्या कर दी गई है वहीं इस मामने में दुरुप बिंद के भाई संजीब बिंद ने अस्थानीय पुलीस को बताया कि पोलदारी गाउं के नवीन बिंद के साथ हमारे भाई दुरुप बिंद प्रॉपर्टी डीलर का काम करते थे कुछ दिन पहले पैसे की लेंदिन को लेकर दोनों के बीच विवाद चल रहा था घटना की पुर्व किसी ने फोन कर दुरुप बिंद को घर से पोलदारी बुलाया और फिर हमारे भाई दुरुप बिंद की रौड से पीट-पीट कर हत्या कर दी गई है मृतक दुरुप बिंद के भाई का कहना है संजीब बिंद ने नवीन बिंद उसके भाई राम परवेस बिंद और तनिक बिंद ने हमारे भाई दुरुप बिंद के पीट-पीट कर हत्या कर दी इस मामले में मिर्ते के भाई उत्त तीनो पर नामजद हत्या की प्रार्थमी की थाना में दर्ज कराई है वहीं पुलीस ने तीनो नामजद आरोपी को गिरफतार कर शब को पोस्ट माटम के लिए भागलपूर भेज दिया है गटना की जानकारी मिलते ही देराट गटनास तल पर डियेसपी डॉक्टर गौरण कुमार थानाद्यक्ष लाल बहादूर पहुच कर गटना की पूरी तहकिकात करते हुए नामजद तीनो आरोपी को गिरफतार करते हुए शब को पोस्ट माटम के लिए भागलपूर भेज दिया है वही परीजनों ने मरी तक दुरूपबिंद की पोस्ट माटम कराते हुए अपने घड के समिप ग्रामिनों के सही योग से मुअफजा की मांग एवं अपरादियों को फांसी की सजा को लेकर गंटो सरक जाम किये वही गटनास्तल पर सीयो शंभूरन वीडियो मनोज कुमार मुर्मू थाना देख्ष लाल बहादूर ने पहुँचकर परीजनों को समझाते हुए और उनसे मुलाकात करते हुए मांगो को लेकर आज वाशन देने पर सरक जाम को हटाया गया वीडियो साव है उस दिलेगा इसमें कोई दुमक नहीं है पुलीस पत्से चोबिस घंट कुमारने वाला तो फासी के दिया जाए बश्दाल अमर की उनका पाल बच्चा जजदुर इसको छोटा चोटा है सरकार उसको मौजा दिया जाए उतने सुनभात वोलें मगर सी वीडियो साव् अब हर खबर पर होगी हमारी नजार पल पल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा अपने मोबाईल पाद ऐसी ही खबरों के लिए करें सेट 24 लाइब को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं